अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video. This video is about Gulberg Residencia Block L, L for Lahore. और इस वीडियो में आपको जो मैं बेसिक पॉइंट्स एक्सप्लेन करूँगा, नंबर में इसके लोकेशन और लोकेशन में जो पॉइंट बनता है वो कि मेन इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से लेके till Gulberg Residencia Block L तक डिस्टेंस गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से कि कितना डिस्टेंस बनता है और टाइम कितना लगता है। Number two, dimensions of plot के यहाँ पे किस किस साइजेस के प्लॉट्स हैं एंड ओवरऑल जो प्लॉट्स हैं उनमें कितने परसेंट डेवलप्ड हैं और कितने परसेंट नॉन डेवलप्ड हैं। नंबर थ्री कि इन प्लॉट्स की यहाँ पे प्राइस रेंज क्या है और नंबर फोर कि यहाँ पे डेवलपमेंट स्टेटस क्या है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे होंगे gulberg residencia block L के हवाले से, या तो अपने प्लॉट का जो डेवलप्ड है उसकी प्राइस जानना चाहते होंगे, अगर वो नॉन डेवलप है तो उसका स्टेटस जानना चाहते होंगे कि वो डेवलप कब होगा और अभी तक डेवलप क्यों नहीं हुआ। नंबर फोर इसमें आता जी, number five, why should you prefer L block over other block, के एल ब्लॉक की प्रेफरेंस क्यों होना चाहिए। अगर आप end user point of view से ये वीडियो देख रहे हैं कि आप gulberg residencia में प्लॉट लेके अपना घर बनाना चाहते हैं या आया आपने प्लॉट ऑलरेडी ख़रीद रखा है और आप उस पर कंस्ट्रक्शन करना चाहिए, तो एल ब्लॉक आपको क्यों रिकमेंडेड है उसकी रीज़न दूंगा आपको। ये मेरी नाकिस राय में हो सकता है, मे बी आप लोग इख्तलाफ करें, लेकिन ओवरऑल जो gulberg residencia block L का ओवरऑल स्टेटस है वो इस वीडियो एक्सप्लेन किया जाएगा। इस वक्त वीडियो में जो स्टार्टिंग पार्ट में आप देख रहे हैं इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से लेकर टिल gulberg residencia, मैं आपको पूरे मेन रोड की मेन बुलेवर्ड की फुटेज दिखा दूंगा ताकि आपको आइडिया हो जाए कि gulberg में स्टेटस इस वक्त डेवलपमेंट का क्या है। एंट्रेंस के बाद लेफ्ट साइड पे अभी जो मॉल आप देख रहे हैं ये बनता है mall of Gulberg Islamabad and signature living, और राइट साइड पे जो मॉल है उसका नाम है Samama star and Gulberg star. Samama star और gulberg स्टार दो हज़ार बारह तेरह चौदह में शुरू हुए थे और अभी इनमें पोजीशन रेडी है, ये जो मॉल दो बिल्कुल रेडी है। और इसके साथ आगे इसके राइट साइड पे जो मॉल बन रहा है वो है sky park one. Good thing about sky park one is कि इसकी डेवलपमेंट बहुत रैपिडली हुई है, जैसे दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की वाला मुहावरा है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा रैपिडली डेवलप किया गया है इसको। और एक्सपेक्टेडली सुनने में आ रहा है कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन में स्काई पार्क वन को रेडी कर दिया जाएगा। इस वक्त आप दोबारा मेन बुलेवर्ड की टाइम लैप्स देख रहे हैं till from main entrance point to Gulberg Residencia block D. Block D एक वो ब्लॉक है जो रिजर्व है जस्ट फॉर कमर्शियल पर्पस, या मरकज़ कह लें उसको, जैसे मुख्तलिफ सेक्टर्स होते हैं सी डी ए के जिनमें एक मरकज़ होता है, इस तरह gulberg residencia के लिए एक पूरा ब्लॉक मुख्तस किया गया है जिसका नाम है डी मरकज़, जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कमर्शियल प्लॉट्स हैं जो ग्राउंड प्लस थ्री पे वाक़ हैं, यानी कि जो टोटल उन पे फ्लोर्स हैं वो फाइव फ्लोर्स हैं, basement, ground, first, second, third. और अभी जो फुटेज आप देख रहे हैं लेफ्ट साइड पे ब्लॉक ए है gulberg residencia का और राइट साइड पे ब्लॉक बी है। इस राउंड अबाउट के बाद आगे gulberg residencia block A और बी डिवाइड हो जाते हैं और अभी लेफ्ट साइड पे जो मॉल है उस पर भी काफ़ी स्पीड से काम हो रहा है। राइट साइड पे दो मॉल्स बन रहे हैं, एक है राबी सेंटर और दूसरा है डी एट मॉल, और इन पे डेवलपमेंट काफ़ी रैपिडली मुकम्मल की जा रही है। इस वक्त स्क्रीन पे आप मस्जिद डी मरकज़ में बनने वाली जो जामिया मस्जिद है वो देख सकते हैं और इस पर भी तकरीबन ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट है और फिनिशिंग भी कंप्लीट है। एक्सटीरियर पेंट्स रहते हैं जो आने वाले दिनों में भी जल्दी हो जाएँ। डी मरकज़ की ट्वेंटी नाइनटीन में बिडिंग की गई थी प्लॉट्स की, यानी कि पूरा रेजिडेंशिया बेचने के बाद कमर्शियल जो प्लॉट्स हैं उनको एंड पे सेल किया गया था। एंड पे सेल किया जाने का मकसद ये था कि जितने इंडिविजुअल जो प्लॉट ख़रीदना चाहते हैं कमर्शियल स्पेसिफिकली, वो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट दे के डेवलप प्लॉट ले सकें और ड्यूरिंग इंस्टॉलमेंट उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकें। तो डी मरकज़ में जिन जिन अलॉटीज़ को प्लॉट मिले थे उन लोगों ने ट्वेंटी परसेंट पे करके ट्वेंटी या twenty five percent down payment pay करके डेवलप पोजेशनेबल प्लॉट खरीद लिए थे और बाद में आफ्टर कंस्ट्रक्शन या ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन उसके उन्होंने रिमेनिंग चार्जेस पे किए थे। यहाँ पे प्लॉट्स काफ़ी एक्सपेंसिव थे क्योंकि यहाँ पे जो बिडिंग में रेट क्लोज हुआ था वो I think one hundred forty five thousand rupees per square yard से लेके one sixty one sixty five thousand rupees per square yard के हिसाब से क्लोज हुआ था। एक लाख पैंसठ हज़ार पर स्क्वायर यार्ड का मतलब है कि अगर आपका सौ स्क्वायर यार्ड का प्लॉट है यानी चार मरले का, तो उसकी कीमत बनती है एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए। इससे आप अंदाज़ा लगा लें बाकी प्लॉट्स की कीमत क्या होंगी। तो ये ओवरऑल हो गया। अभी टाइम लैप्स स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये सर्कुलर रोड क्या है जो मेन डी मरकज़ से कनेक्ट करता है gulberg residencia block L को। बिफोर गोइंग टू डिटेल्स मैं सबसे पहले मैप पे एक्सप्लेन करता हूँ आपको डिस्टेंस और ओवरऑल जो gulberg एल ब्लॉक की डिटेल्स हैं आप मैप पे देखते हैं। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे gulberg greens और gulberg residencia का जो कंबाइंड मैप है वो आप देख सकते हैं। इनिशियल जो इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे से उतरने के बाद जो इनिशियली यहाँ तक ब्लॉक्स हैं ये सारे gulberg greens के ब्लॉक्स हैं, जिनमें चार कनाल, पाँच कनाल और दस कनाल के प्लॉट्स हैं, सिर्फ फार्म हाउसेज हैं। और जहाँ पे कंस्ट्रक्शन की जो रेशियो है वह ट्वेंटी, यानी कि अगर आपका प्लॉट है लेट से टेन कनाल का तो आप दो कनाल पे घर बनाएंगे और आठ कनाल का लॉन छोड़ेंगे। यहाँ पे gulberg greens में ये बायलॉज हैं सी डी ए के, क्योंकि ये जोन फोर में फॉल करता है तो यहाँ पे बायलॉज डिफरेंट हैं। नंबर टू gulberg residencia, और आज की वीडियो जो है ये इस ब्लॉक के हवाले से एल ब्लॉक जो इस वक्त डेवलप्ड है, कुछ पार्शली डेवलप है, पार्शली नॉन डेवलप है, इसके हवाले से है। इसकी लोकेशन में सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो आता है कि इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से gulberg residencia block L तक का डिस्टेंस, कि कितना डिस्टेंस बनता है ओवरऑल gulberg residencia का मेन इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से। तो सबसे पहले मैप पे इसको मेजर कर लेते हैं कि हाँ कितना डिस्टेंस बनता है, फिर उसके बाद मैं आपको डिटेल से इसकी बाकी चीज़ें एक्सप्लेन कर दूँगा। सबसे पहले जी इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पे अगर हम लेट से जी ये इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे है और यहाँ से भी दूसरा अंडरपास भी बन रहा है, एक अंडरपास पहले बना हुआ है और दूसरा अंडरपास पे भी काम हो रहा है। और उसके बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे gulberg में जो प्राइजेज़ होंगे, जिन लोगों ने ऑलरेडी प्लॉट्स ख़रीद रखे हैं उनकी प्राइजेज़ में काफ़ी बड़ा जंप आएगा, क्योंकि इस अंडरपास के बनने के बाद gulberg में प्लॉट्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, क्योंकि gulberg अभी तक सिग्नल फ्री है फ्रॉम ज़ीरो पॉइंट, उसके बाद रवाज से भी सिग्नल फ्री हो जाएगा तो gulberg में प्राइजेज़ के प्राइस में खातिर ख्वाह इजाफा देखने में आ सकता है। अच्छा जी, gulberg greens में इस पॉइंट तक जो डिस्टेंस बनता है वो बनता है six point two three kilometre. ये है मेन इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से लेके gulberg greens ब्लॉक डी ख़त्म होने तक। gulberg greens ब्लॉक डी ख़त्म होने के बाद नेक्स्ट जो ब्लॉक है यानी gulberg greens और gulberg residencia के दरमियान में, ये उसका मैं अभी मैप पे डिस्टेंस कवर कर रहा हूँ। अभी इस इन प्लॉट्स पे जो basically knowledge village, sports complex और यहाँ पे ये जो कुछ बिल्डिंग्स आपको नज़र आ रही हैं जहाँ पे भी कर्सर है, ये वाली जो बिल्डिंग्स है बेसिकली I B के मुलाजमीन को जो अपार्टमेंट्स बेचे गए थे ड्रीम हाइट्स के नाम पे वो हैं।
इस पॉइंट से जहाँ पे डिस्टेंस बनता है six point seven four kilometre, यहाँ से gulberg residencia स्टार्ट हो जाता है। मैं इंपॉर्टेंट बात एक बताना भूल गया कि gulberg मेन एक्सप्रेस वे का जो विड्थ है वो है two twenty feet wide main boulevard. तो अगर आप six point seven four kilometre का अगर डिस्टेंस इस्लामाबाद हाईवे से अंदर काउंट करें तो हार्डली टू मिनट्स का बनता है, क्योंकि यहाँ पे ना ट्रैफिक होती है ना कोई सिग्नल है, तो इसलिए आपको डायरेक्ट एक्सेस मिलती है till Gulberg Residencia block D. अब नेक्स्ट यहाँ से अगर डिस्टेंस टोटल मेजर किया जाए कि ओवरऑल ब्लॉक एल का डिस्टेंस, तो इस पॉइंट से आगे मैं इनफैक्ट ये gulberg residencia का मैप जूम कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर आइडिया हो जाए। ये डी मरकज़ है और डी मरकज़ में इस वक्त जो मैंने अभी आपको आप फुटेज देख रहे थे ये वो मस्जिद है जो आपको मैंने स्टार्ट में एक्सप्लेन किया था, जिसका ग्रे स्ट्रक्चर रेडी है और बाकी इंटरनल भी फिनिशिंग कंप्लीट है। इस पॉइंट से आगे ये जो पॉइंट मैंने अभी मार्क किया है, इस पॉइंट से आगे ब्लॉक एल तक मेन सर्कुलर रोड नहीं बना। यहाँ पे एक पाथ पे प्रॉपर कंपैक्शन हुई हुई है और उस पर भी कारपेटिंग नहीं हुई। और इस पाथ से आगे आप विजिट करते हैं gulberg residencia ब्लॉक एल तक तो आपको थोड़ा सा कच्चे रास्ते से गुजरना पड़ता है और वो डायरेक्टली लीड करता है टूवर्ड्स ब्लॉक एल। ये जी ब्लॉक एल का स्टार्टिंग पॉइंट है और यहाँ तक डिस्टेंस जो बनता है मेन इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से वो बनता है nine point one six kilometre, तकरीबन नौ किलोमीटर का डिस्टेंस है मेन इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से। जो मैंने आपको मेन रोड अभी दिखा दी है, जिस बुलेवर्ड पे हार्डली आपको टाइम जो लगता है वो लगता है टू से थ्री मिनट्स का, क्योंकि इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से gulberg की सिग्नल फ्री कॉरिडोर है। नेक्स्ट इसके इसी gulberg greens ब्लॉक एल में जो प्लॉट्स की डायमेंशन है वो मैं बाद में एक्सप्लेन करता हूँ, पहले आपको साइड को फुटेज दिखाता हूँ, उसके बाद आपको इस एंट्रेंस पॉइंट से ओवरऑल जो डायमेंशन है प्लॉट की वो है यहाँ पे सात मरला, दस मरला, बारह मरला और इसमें जो रेशियो है डेवलपमेंट की वो है sixty forty, sixty percent developed हैं, फोर्टी परसेंट नॉन डेवलप्ड हैं। जो डेवलप्ड प्लॉट्स हैं उनमें जो इनिशियली वीडियो स्टार्ट होगी वो मैं इस पॉइंट से ड्रोन फ्लाई करूँगा और इनिशियली ये जो स्ट्रीट्स हैं जिनमें जूम करके दिखाता हूँ आपको कि street number thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, जो ये वाली स्ट्रीट्स हैं यहाँ से लेके यहाँ तक इनिशियली आपको ये दिखाऊंगा। फिर ड्रोन को थोड़ा टिल्ट करके आपको मैं ये वाली जो स्ट्रीट्स हैं जिन पे दस मरला के प्लॉट्स हैं वो दिखाऊंगा और एंड पे फिर जो ये वाले प्लॉट्स हैं जो कुछ नॉन डेवलप हैं कुछ डेवलप्ड हैं इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एक्चुअल साइट फुटेज पे, रियल टाइम फुटेज पे कि यहाँ पे इस वक्त क्या काम हुआ है। Again back to real time footage और मैंने आपको जैसे एक्सप्लेन कर दिया लोकेशन में कि gulberg में main nine point one six kilometre का डिस्टेंस बनता है from the main Islamabad expressway. Next इसके gulberg में जो डेवलपमेंट की रेशो है, यानी कि जो डेवलप प्लॉट हैं और जो नॉन डेवलप प्लॉट हैं उनकी रेशो, gulberg में ब्लॉक एल में जो डेवलप प्लॉट हैं उनकी रेशो बनती है सिक्सटी फोर्टी, सिक्सटी परसेंट वो प्लॉट्स हैं जो डेवलप्ड हैं और फोर्टी परसेंट वो प्लॉट हैं जो नॉन डेवलप्ड हैं। और अभी मैंने ड्रोन को फ्लाई किया, ये मैंने block V, V for victory वहाँ से स्टार्ट किया है और ब्लॉक एल का काफ़ी अब तक आपको एक एरियल व्यू मिल जाएगा कि ब्लॉक एल में जो डेवलप प्लॉट्स हैं उन पे लोगों ने कुछ पे घर बना लिए हैं और बहुत सारे प्लॉट्स ऐसे हैं जिन पे भी कंस्ट्रक्शन इस वक्त हो रही है।
और ब्लॉक एल में जो नॉन डेवलप प्लॉट्स हैं उनका पोजीशन के बारे में लोग पूछते हैं कि हमने आठ साल पहले ख़रीदा, नौ साल पहले ख़रीदा, दस साल पहले ख़रीदा, डेवलप नहीं हुआ, तो उसमें क्या इश्यूज़ हैं, लिटिगेशन के इश्यूज़ हैं या क्या इश्यूज़ हैं। लिटिगेशन के इश्यूज़, हाँ there is a possibility कि यहाँ पे लिटिगेशन के इश्यूज़ हों। ज़ाहिर सी बात है ओरिजिनल रीज़न तो किसी को भी नहीं पता except the management of society Gulberg Greens. लेकिन लिटिगेशन के issue there is a possibility क्योंकि सोसाइटी के पास इतने पैसे डेफिनेटली हैं, क्योंकि इनिशियल जो फार्म हाउसेज हैं और जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं these are mega expensive plots, तो उन प्लॉट्स के बाद इतने पैसे सोसाइटी की मैनेजमेंट के पास हैं तो इनको ईजिली डेवलप किया जा सके। क्यों नहीं करते, उसकी रीज़न यही आती है कि लैंड एक्वायर्ड ना हो या ओवर सेलिंग हुई हो, ये रीज़न्स आती हैं। लेकिन I don't know the exact reasons because मुझे तो डेफिनेटली उन्होंने कंसर्न नहीं किया इस बारे में कि हाँ ये क्या रीज़न्स हैं, आप वीडियो बना रहे हैं, हम आपको बताते हैं। तो ये आप अपने ओन सेंस चेक कर सकते हैं अगर आप चेक कर सकते हैं तो। इस वक्त जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं आप, ये gulberg residencia block L की है। ब्लॉक एल की मैंने जो एक्सप्लेन किया था आपको, street number thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one. मैं काउंटिंग इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको जिन लोगों के यहाँ पे प्लॉट्स हैं और वो वीडियो देख रहे हैं उनको आइडिया हो जाए कि उनके प्लॉट्स हंड्रेड परसेंट डेवलप्ड हैं और वो आज चाहें, इसी वक्त चाहें तो अपना पोजेशन अप्लाई करके अपने प्लॉट्स पे कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। राइट साइड पे जो आप, मैं ड्रोन को थोड़ा रोटेट करता हूँ, राइट साइड पे जो फुटेज देख रहे हैं ये इसी ब्लॉक एल में जो दस मरला के डेवलप प्लॉट्स हैं, यानी जो पैंतीस सत्तर के डेवलप प्लॉट्स हैं, इनकी फुटेज है। और यहाँ पे बहुत सारे दस मरला के घर ऐसे हैं जिन पे कंस्ट्रक्शन हो रही है और बहुत सारे ऐसे हैं जिन पे कंस्ट्रक्शन अभी मुकम्मल हो चुकी है। जैसे आपको लेफ़्ट साइड पे कुछ नज़र आ रहे हैं और राइट साइड पे पीछे ये वाले जो घर हैं ये हंड्रेड परसेंट इस वक्त इनका पोजेशन तो ऑलरेडी रेडी था, इन लोगों ने पोजेशन अप्लाई किया और यहाँ पे पोजेशन लेके घर बना लिया। अब बात करते हैं जी प्राइजेज़ के हवाले से। प्राइजेज़ जो जब gulberg residencia प्लॉट्स लॉन्च किए गए थे, यहाँ पे दस मरला प्लॉट की प्राइस थी वो बनती थी I think बारह लाख पचास हज़ार रुपये और सात मरला की प्राइस इनिशियली जो पहली पहली बुकिंग आई थी यहाँ पे I think थी साढ़े सात लाख रुपये। आज जो साढ़े सात लाख वाला प्लॉट है वो सत्तर लाख पे जा चुका है और जो बारह लाख वाला प्लॉट है वो अस्सी पचासी नब्बे इसकी ब्रैकेट में डेवलप प्लॉट, पोजेशनेबल प्लॉट आपको एल ब्लॉक में मिलते हैं। इनफैक्ट इससे भी ज़्यादा होंगे क्योंकि gulberg में डिमांड जो है, जो मैंने भी आपको स्टार्ट से लेके एंड तक जो मेन रोड एक्सप्लेन किया है कि स्टार्ट से लेके डिस्टेंस बनता है nine point one six kilometre, लेकिन जहाँ पे जिस पॉइंट पे इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पे gulberg स्टार्ट होता है उस तरह की लोकेशन gulberg के अलावा किसी और के पास नहीं है। जिन लोगों के प्लॉट्स हैं फोर्टी एटी के मेन सर्कुलर रोड के साथ, वो अपने प्लॉट्स की भी फुटेज देख सकते हैं राइट साइड पे, जहाँ पे अभी ये डंपर मिट्टी डंप कर रहा है और यहाँ पे बाद में इसको कॉम्पैक्ट किया जाएगा। ये वाले वो प्लॉट्स हैं, ये भी डेवलप नहीं है, अनकरीब ये भी हो जाएंगे, लेकिन फॉर the timing ये डेवलप नहीं है। पीछे बैक साइड पे जो आप, आपको ब्लॉक नज़र आ रहे हैं उनमें ब्लॉक we है और सर्कुलर रोड पे सिर्फ एक घर बना हुआ है और इसके पीछे लेफ्ट साइड राइट साइड पे एक मरकज़ है।
अगर मैंने इस वीडियो के स्टार्ट में एक और पॉइंट एक्सप्लेन किया था कि what's the reason why one should invest in Gulberg L living purpose और इन्वेस्टमेंट पर्पज़, कि उसकी रीजंस क्या हो सकती हैं। वो रीज़न सिर्फ ये कि Gulberg Residencia Block L दो मरकज़ के दरमियान में लोकेट करता है। मरकज़ के दरमियान में लोकेट करने से इफेक्ट ये होता है कि यहाँ पे सोसाइटी ने ज़ाहिर सी बात है एक मरकज़ को दूसरे मरकज़ से कनेक्ट करना है, तो उसके दरमियान रोड भी बनाया जाएगा और काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन भी किया जाएगा उसको। तो उसकी रीज़न ये है कि ब्लॉक एल उस रोड के ऊपर आता है। तो ब्लॉक एल में जितने लोगों के प्लॉट्स हैं, जिन लोगों ने इमेजिन करें आज से दस साल पहले प्लॉट लिया बारह लाख रुपए का, आज वो प्लॉट अस्सी लाख नब्बे लाख का हो गया है, तो उसकी इन्वेस्टमेंट पे eight hundred to nine hundred percent का रिटर्न आया है। ये रिटर्न इसीलिए है कि gulberg की लोकेशन अच्छी थी। सबसे पहला पॉइंट मैंने एक्सप्लेन किया था लोकेशन का, तो gulberg की लोकेशन अच्छी थी तो इसलिए डिमांड में इजाफा हुआ। डिमांड में इजाफा होने के साथ अब gulberg में स्टेटस ये है कि हर इंडिविजुअल gulberg में बाय करना चाहता है, लेकिन अब ज़ाहिर सी बात है प्राइस ब्रैकेट मतलब आउट ऑफ बजट हो गई है, आउट ऑफ ब्रैकेट हो गई है। अब बहुत निश कम्युनिटी है जो gulberg में इन्वेस्ट करने या रहने के लिए आती है, क्योंकि इनिशियल जो प्लॉट्स हैं फार्म हाउसेज़ के, वहाँ तो ऑलरेडी बहुत निश कम्युनिटी थी, बहुत लिमिटेड लोग थे जो अफोर्ड करते थे इस प्राइस टैग के प्लॉट्स। और इस gulberg Residencia में भी अब काफ़ी ज़्यादा निश कम्युनिटी के लोग होंगे, बहुत कम लोग हैं जो अफोर्डेबिलिटी रखते होंगे यहाँ पे प्लॉट्स की। नेक्स्ट is कि मैं आपको बल्कि दोबारा मैप से एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे डायमेंशन, इनके साइजेस और इनमें एक और बात है इसमें कौन सा पार्ट डेवलप्ड है, कौन सा पार्ट नॉन डेवलप्ड है, with the help of Google satellite. उससे आपको काफ़ी हद तक क्लियर इमेज मिल जाएगा। मैं ये एक एक वीडियो बनाऊँगा हर एक ब्लॉक की, जैसे ब्लॉक एल की है तो it would be more than twenty minutes video. तो इसमें मकसद डिटेल से एक्सप्लेन करने का ये है कि जितने लोगों के सवाल हैं, जितनी क्यूरीज मेरे पास अब तक आई हैं, सारे आंसर करने की कोशिश करूँगा कि हाँ ये डेवलप्ड है, ये नॉन डेवलप है। इस वक्त बैक पे आप जो देख रहे हैं ये ब्लॉक के और ब्लॉक एम और ब्लॉक जे जो पार्शली इनके पार्ट नॉन डेवलप्ड हैं उनका आप देख सकते हैं, और ब्लॉक सी जो ब्लॉक्स, ये सारे जो मैंने अभी आपको बताए हैं ब्लॉक्स, ये इनमें पार्शली नॉन डेवलप्ड हैं और कुछ डेवलप्ड हैं। ब्लॉक ए जैसे पूरा हंड्रेड परसेंट नॉन डेवलप है, ब्लॉक सी तकरीबन thirty five seventy thirty five sixty five sixty five non develop, thirty five developed. Block J eighty twenty, eighty percent develop, twenty percent non develop, और बाकी एल ब्लॉक का मैंने बता दिया sixty forty, sixty percent develop, बाकी नॉन डेवलप। और नेक्स्ट is कि मैं आपको मैप से एक्सप्लेन करता हूँ, उसके बाद आपको काफ़ी हद तक आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पे जो प्लॉट्स हैं गूगल सैटेलाइट पे कौन से डेवलप्ड हैं, कौन से नॉन डेवलप हैं, ताकि आपको अच्छा इमेज मिल जाए कि हाँ हमारे प्लॉट का स्टेटस इस वक्त ये है। इस वक्त हम स्क्रीन में Gulberg Residencia Block L का प्लान देख सकते हैं और इस मैप पे मुताबिक जो इनिशियल मैंने फ्लाई किया था ड्रोन वो ये वाली स्ट्रीट थी, उसके बाद हमने ये वाला पार्ट देखा और फिर एंड पे ये वाला पार्ट कुछ शामिल था। और अभी नेक्स्ट के कौन से प्लॉट्स हैं जो डेवलप्ड हैं और कौन से प्लॉट्स हैं जो नॉन डेवलप्ड हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे जूम इन करता हूँ, ये वाले जो प्लॉट्स हैं gulberg में जिनसे वीडियो स्टार्ट हुई थी, यहाँ पे जितनी स्ट्रीट्स हैं वो डेवलप्ड हैं और मोस्टली आप गूगल अर्थ सैटेलाइट पर ख़ुद भी घर बैठ के टैली कर सकते हैं। इस पॉइंट से आगे जो इस स्ट्रीट से लेफ्ट साइड वाले प्लॉट्स हैं और सर्कुलर रोड से आगे साथ साथ एडजेसेंट प्लॉट है जो यहाँ पे अटैच होंगे, वो वाले प्लॉट्स अभी नॉन डेवलप्ड हैं। इसके अलावा अगर इस तरफ बात करें तो इस तरफ तकरीबन सारे नॉन डेवलप हैं, सिर्फ एंड की ये वाले जो प्लॉट्स हैं सारे नॉन डेवलप हैं। और यहाँ पे सर्कुलर रोड के साथ एडजस्टमेंट में शुरू में जो प्लॉट आते हैं, मैं आपको यहाँ से एक्सप्लेन करता हूँ। इस पार्क के जो ये वाले राइट साइड वाले जितने प्लॉट्स हैं, ये वाले जितने प्लॉट्स मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। अगर plot number eight seventy two, eight fifteen, eight fifty five, eight twenty six, ये फाइव ट्वेंटी सिक्स जितने प्लॉट्स हैं, eight forty three, seven eighty, seven eighty one, four twenty four, four twenty eight, four twenty nine, ये वाली जो सीरीज़ हैं प्लॉट्स की, इनफैक्ट ये यहाँ से लेके यहाँ तक जितना प्लॉट मोस्टली प्लॉट्स हैं वो ये वाले सारे प्लॉट्स ये मोस्टली नॉन डेवलप्ड हैं। और मेन बुलेवर्ड के साथ जो सर्कुलर रोड के साथ वाले प्लॉट हैं, ये वाले सारे प्लॉट ये भी नॉन डेवलप्ड हैं। यहाँ पे अभी पोजीशन इस वक्त नहीं है और जब आने वाले दिनों पोजीशन होगा तो आप इसको खुद भी विज़िट कर सकते हैं gulberg को, क्योंकि मैंने आपको सारा रास्ता दिखा दिया है कि gulberg में ब्लॉक एल का लोकेशन, डिस्टेंस, ओवरऑल टाइम, और आप उसको खुद विजिट करके सारे प्लॉट्स से खुद भी ऑन ग्राउंड स्टेटस चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे हमारे प्लॉट्स जो हैं वो डेवलप्ड हैं कि नॉन डेवलप्ड हैं। नेक्स्ट इसके अभी इसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि प्लॉट के साइजेस, इसमें जो प्लॉट के साइजेस बनते हैं वो बनते हैं थर्टी बाई सिक्सटी सात मरला प्लॉट, उसके अलावा थर्टी फाइव सेवेंटी दस मरला प्लॉट, फोर्टी एटी बारह मरला प्लॉट, और इसके अलावा यहाँ पे कुछ प्लॉट्स हैं जो चार मरला कमर्शियल्स के भी हैं। ये जो पार्क के साथ प्लॉट्स हैं ये चार मरला कमर्शियल के प्लॉट्स हैं। मैंने ये क्योंकि पी एन जी फॉर्मेट में मैप कन्वर्ट किया था तो इस पर से कलर वाइट कलर जितना डाइल्यूट हो गया। तो ये वाले जो प्लॉट्स आपको नज़र आ रहे हैं थर्टी बाई थर्टी फाइव के प्लॉट हैं या थर्टी बाई थर्टी के प्लॉट, चार मरला और साढ़े चार मरला, ये होंगे क्लास थ्री मार्केट के प्लॉट। यानी कि जब पूरा ब्लॉक रेडी होगा और पूरे ब्लॉक में कंस्ट्रक्शन होगी तो जो लोग कमर्शियल प्लॉट जो लोग यहाँ पे रहेंगे उन प्लॉट के लिए यहाँ पे डेफिनेटली एक छोटी क्लास थ्री मार्केट जहाँ पे छोटी सब्ज़ी की दुकान, बार्बर की दुकान, तंदूर और जो छोटा मोटा किराना स्टोर होता है वो शॉप्स बनने के लिए ये वाले प्लॉट्स रिजर्व हैं। बाकी ये वाले सारे दस मरला के प्लॉट्स हैं और ये वाले सारे सात मरला के प्लॉट्स हैं और बारह मरला के ये वाले प्लॉट जो मैंने अभी आपको मैप पे एक्सप्लेन किया है। Again back to real time footage के देखते हैं कि अभी लास्ट में जो आपको पार्ट दिखाऊंगा पूरा वो ओवरऑल समराइज़ करूँगा कि gulberg में जो प्लॉट इस वक्त एल ब्लॉक में स्टेटस जिन्होंने ले लिए घर का, उनको क्यों घर बनाना चाहिए और इसकी लोकेशन के हवाले से मैं बहुत ज़्यादा बार बार एम्फेसाइज़ कर रहा हूँ लोकेशन का, क्योंकि इसकी लोकेशन इस्लामाबाद में कंपैरिजन में किसी और के मुकाबले में इतनी अच्छी नहीं है सेंटर सिटी में। इस वक्त जो स्क्रीन फुटेज देख रहे हैं बेसिकली एल ब्लॉक में street number twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, ये इस स्ट्रीट पे जिन जिन लोगों के प्लॉट्स हैं वो टैली कर सकते हैं कि उनके प्लॉट्स हंड्रेड परसेंट डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं। और जिन लोगों ने अभी अपने प्लॉट्स का पोजेशन अप्लाई नहीं किया वो यहाँ पे प्लॉट्स का पोजेशन अप्लाई करके अपने प्लॉट्स पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों ने प्लॉट यहाँ पे ख़रीदना चाहते हैं तो उसके लिए आपको टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे मेरा नंबर नज़र आएगा, आप इस पर कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। gulberg greens और gulberg residencia block L में प्लॉट की ख़रीदो फरोख्त के लिए आप दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं।
So viewers, this was it from today. मैंने ट्राई किया कि इस वीडियो में मैं gulberg residencia के ब्लॉक एल के, क्योंकि एक डिटेल्ड वीडियो है, इसमें तमाम फीचर्स कवर करने की कोशिश की है। उसका distance from the main Islamabad expressway, number two वहाँ पे किस किस साइज़ के प्लॉट हैं, ताकि जो लोग ख़रीदते हैं तो उनको नेबरहुड का पता हो कि हमारे नेबरहुड में इस इस साइज़ के प्लॉट हैं, इस इस तरह के लोग हैं जो रहते हैं। नंबर थ्री के जो ओवरऑल लोकेशन के अलावा इसमें जो डेवलपमेंट का स्टेटस था, कितने परसेंट नॉन डेवलप्ड हैं, कितने परसेंट डेवलप्ड हैं ओवरऑल। नंबर फोर की यहाँ पे प्राइस ब्रैकेट क्या थी जो मैंने वीडियो के स्टार्ट में बता दिया है। नंबर फाइव के ओवरऑल यहाँ पे रिकमेंडेड है या नहीं है, मैंने आपको रीज़न दे दिया है कि तकरीबन डेवलप ब्लॉक का सबसे बड़ा एडवांटेज जो है वही दो मरकज़ के दरमियान में है, जो मैंने इनिशियली आपको वीडियो के स्टार्ट में बात की थी कि मरकज़ वन एंड मरकज़ टू, तो इन दोनों के दरमियान में होने का एडवांटेज ये होगा कि ब्लॉक एल को कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा rapidly development development in sense कि ये सोसाइटी इसको मेंटेन लॉन्ग टर्म में भी करेगी, क्योंकि जो कमर्शियल मरकज़ होते हैं बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं सोसाइटीज़ के लिए, क्योंकि यहाँ पे प्लॉट्स जो होते हैं वो करोड़ों अरबों के होते हैं, तो डेफिनेटली सोसाइटी ने मरकज़ तक कनेक्टिंग रोड को और उनकी जितनी मेंटेनेंस होती है उसको काफ़ी अच्छे तक मेंटेन करते हैं। तो ये रीज़न है यहाँ पे प्लॉट लेने की। So this was it from today. अगर आपको बुकिंग के हवाले से और सेल परचेज के हवाले से कुछ भी मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर भी क्लिक किया करें ताकि आपको आने वाले दिनों में जितनी भी वीडियोस मैं अपलोड करूं उसका बर वक्त नोटिफिकेशन मिल जाए। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।